हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Smart call सेटिंग्स के रिलेटेड। तो गाइस अगर आपके पास ये डिवाइस है तो आप इस फ़ोन के अंदर Smart call सेटिंग्स कर सकते हो। कैसे करनी रहती है मैं आपको भी बताने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि गाइस आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सिंपल सिंपल से स्टेप्स जो कि आपको देखने और फॉलो करने हैं। तो जो आपका स्मार्ट कॉलिंग setting है तो इसके लिए पहले हम setting में चलते हैं। setting में जाने के बाद गाइस यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको नीचे की तरफ एडिशनल setting, आपको इस पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जेस्चर एंड मोशंस, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे लास्ट में आपको आ जाना और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। पहला मिल रहा है गाइस यहाँ पे आपको lift to ear to answer calls. अगर आप इस setting को यहाँ पे इनेबल कर लोगे तो आपके पास गाइस कोई भी बंदा कॉल कर रहा है तो आपको call receive करने के लिए रिसीव करने की जरूरत नहीं है, सीधा फ़ोन उठा के कान पर लगा लेना है और आपका फ़ोन रिसीव रिसीव हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको ऑटो स्विच टू रिसीवर। अगर इस setting को हम इनेबल कर देंगे तो ऐसे एग्जांपल के लिए गाइस आप किसी बंदे से फ़ोन पे बात कर रहे हो और आपका फ़ोन स्पीकर पे है और आप स्पीकर बंद करना चाहते हो तो आपको स्पीकर बंद करने की जरूरत नहीं है, आपको फ़ोन फिर से कान पर लगा लेना है, आपका स्पीकर Automatically बंद हो जाएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको flip to mute incoming calls. अगर आप इस setting को इनेबल कर देंगे तो आपके पास एक इनकमिंग कॉल आ रही है और आप किसी मीटिंग वगैरह में हैं तो आप एक काम कर सकते हो, आपका फ़ोन टेबल पर रखा हुआ है, आप फ़ोन को उल्टा कर दें, बस आपकी इनकमिंग कॉल Automatically म्यूट हो जाएगी। ओके, इसके बाद गाइस चलते हैं इसके डायलर के अंदर। डायलर के अंदर जाने के बाद गाइस यहाँ पे हम सिंपल तरीके से इसकी setting में चलते हैं। ठीक है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है, आपको setting में आ जाना है। यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है, एक ऑप्शन मिलेगा आपको कॉलिंग अकाउंट का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको आंसर एंड एंड कॉल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे सिंपल तरीके से आप इसको इनेबल करोगे। पहली setting जो कि है आपकी auto answer calls when connected to external audio device. इस दौरान गाइस आपका फ़ोन अगर हेडफोन से कनेक्ट है, ब्लूटूथ से कनेक्ट है तो आपका फ़ोन Automatically रिसीव हो जाएगा अगर आप इस setting को ऑन कर दोगे तो। जिसका टाइम यहाँ पे आप सेट कर सकते हो, डिले ऑटो आंसर पाँच सेकंड दस सेकंड जितना आप रखना चाहो। ओके, इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा press power button to end call. अगर आप इस setting को एक्टिवेट करोगे तो गाइस जब आपकी फ़ोन की स्क्रीन ऑन होगी, जैसे कि आपकी फ़ोन की स्क्रीन ऑन है और अगर आपने पावर बटन प्रेस कर दिया तो आपका कॉल कट हो जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको vibrate when other party answer and ends call. इस setting को अगर आप एक्टिवेट करोगे तो सामने वाला बंदा जब आपका call receive करेगा तब भी आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा, सामने वाला बंदा जब आपका कॉल कट करेगा तब भी आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। ओके, इसके बाद यहाँ से ऑपरेटर ऑपरेटर रिलेटेड setting में आप जाओगे तो यहाँ से कॉल फॉरवर्डिंग वगैरह कर सकते हो। मोर setting में जाओगे तो यहाँ पे आपको फ्लैश ऑन कॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, इस setting को एक्टिवेट कर लो, आपके पास जब एक इनकमिंग कॉल आएगी और आपका फ़ोन दूर रखा हुआ है तो आपकी फ़ोन की फ्लैश लाइट जलेगी। ओके, तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये सारी सेटिंग्स कैसे करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं आपसे फिर किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।